नमस्कार आप देख रहे हैं कानूनी जंग नियूज, आइए जानते हैं रड़ेया नगरपरिश्यद वार्ड नमर 12 के भावी परत्यासी स्वर्णदीप गुवर्मा से इनका परिचे अगर जीत होती है तो वाड नुमर बारा के लिए क्या लाबकारी योजनाओं का विकास करेंगे अपने वाड के लिए हमारी जीत होने के पस्चात ऐसा कभी नहीं होगा कि किसी के साथ मतवेत या भेत रहेगा हम सब को साथ लेकर चलेंगे सभी जाती का सयोग प्राप्त है इसमें लाला हो ब्रह्मल हो चाहिष्ट ब्रह्मल चाहिए यादाव हो जैन्मारी पनमीद भी नी zebra Margaret कारिकरम के अनरण मैं जहां भी मिलना हूँ मुझे सपोर्ट मिला है इसकोई नहीं है कि कोई मुझे इगनोर किया है ऐसा अभी तक पर्तित नहीं हुआ सब ने अस्वासन दिया है आपके वाड में सरक और नाले निर्मान की क्या इस्तिती है और क्या करना चाहेंगे आप अगर आपकी जीत होती है तो देखिए जो भी कमी रह गई है जो प्रियास किया गई है अपनी हद तक जो कर सकते थे कि अपनी छमता के नुसार बट जो भी कमी है जो कविस्तान के कोने से होके अगर नाली लग रहा है हम यह तै करेंगे और उसको हम खुद मोनिटरिंग करेंगे हम खुद चलके दखेंगे पुरावस्ती कि कहां क्या कच्रा जमा है या नहीं है कि उसके लिए जो भी होगा वो हम करेंगे उसमें कोई यही नहीं है परमान दीके कटान को भी यूट्यूब में मिल जाएगा अरर यास तक न्यूज चैनल को भी लेकर हम आए थे दूसरे दिन ठीक है ना तो रात में 11 वजे जाके नदी कटान के लिए हमको फोन आया था लगए अपको 9-10 वजे हम संकोविया के दुकान के पास थे जो भी लड़का उस्चर में मेरे पास पस्तित था हम 6 लड़का से वहां पहुँचे 12 का पूरा फूल था तो हम 11 वाड़ होके नुरवया घर होके हमको जबकि तहरना नहीं आता फिर भी रिस्क लेके सब लड़का के साथ बाइक से वहां गए और वहां पे मिटी प्लास्टिक का बोरा में मिटी भर भर के हम लोग उस टैब में ततकालिक ववस्था फिर उस से फिर उस से उस टैब से मेरा पचास के अंक तक जहां तक आंकड़ा पुरेगा हम उसको ही लेंगे तो इसमें कोई भी पक्षपात की बात नहीं रहेगी और जाती बात का कोई बात नहीं होगा आपके कारिकाल में महोदे अगर आपकी जीत सुनिशित होती है तो इसकूल के शेत्र में जहां से बच्चों को सिक्षा प्राप्त होता है, उस शेत्र में आपका क्या अविकास होगा है? इसकूल वाड नुमर बारा में चुकी एक ठो अवंटित है, जो काफी समय से सुनने माया है, वहां भूमी भी दिये हुए है, वाड के ही कुछ लोग, जो इसका निर्मान नहीं हो पाया है, हम सबसे पहले हम जिला सिक्षा पदाधिकारी से मिल के, उस इसकूल का काम कहां तक ह हुआ है, या कहां रुका हुआ है, इसके लिए हम अभी तक कोई जानकारी नहीं लिए है, जूट नहीं बोलना है, अगर हम इस चेतर में आते हैं, अथवा नहीं भी आते हैं, जितते हैं या नहीं भी जितते हैं, तो भी मेरा ये ध्यान अब हमेशा रहेगा, हमें जितना भी जनता का समर्तन प्राप्त है हम उसके लिए हमेशा जितना बहतर से हो सके बहतर कर सके और स्कूल के लिए हम जरूर प्रियासत रहेंगे जब जमीन दे दिया गया है तो उसका निर्मान जल्द से जल्द हो जाए आपके वाड में महदे कोई सामोदाइक विकास भवन है क्य है कि जल से जल उसका निर्मान करवाएं वो लोग ठीक है उसमें पूरा समाज की भूमिका है लेकिन कुछ भईया लोग है जो कि जादा सक्रिये हैं तो उन लोगों का साथ हम भी देंगे ठीक है और सब अभी तक भी समर्थन मिला है कुछ कमीवेसी हो जाती है ठीक है लेकि टाइम हम पूरा से पूरा जब जहम जीत के आएंगे तो समाज के लिए मेरा पूरा से पूरा समय रहेगा और हर छेतर में हम इसका काम करेंगे अनतर दसारा पर्व को लेकर आप अपने वाड नमर बार की जनता को क्या सुबकामना संदेश देना चाहेंगे विजिया दसमी कि बहुत-बहुत सुभकामना सभी वाडवासियों को और सभी नगरवासियों को हम इसके लिए प्रियासरत है कि आप लोग हमें अपना असिरवाद दें मेरी सुभकामना आप लोग के साथ है आप लोग सुखी संपन और खोसालपुर्ण विजिया दस्मी मनाएं देवी पूजा की नो दिन का यह मंगल में यातरा अदम सुखी पूर्ण गुजरे और सभी अच्छे से विजिया दस्मी परवका मनाएं और उत सब का अनंद लें धन्यवाद अभी आपने शुना वाड नमर बारा के भावी परत्यासी स्वर नदीप बर्मा को जिन्होंने अपनी राय से मेरे कानूनी जंगनियू चैनल को अवगत कराया देखते रहे कानूनी जंगनियू का रही है और क्या विकास करने की चाहत रखते हैं आगा हमी चुनाओ जीतने के बाद देखे बिर्धा पिंसर विद्वा पिंसर यह सारा का जितना भी छुटा हुआ है और जो उसके लिए फ्यूक्त है वो निसान निर्देश के अनुसाद जिसका भी बनाता है वो बनाएंगे हर कीमत पर उसके लिए जहां जाना होगा जो प्रकेरिया है उससे गुजरना होगा और वह बहुत बड़ा काम नहीं है विद्वा पिंसर बनाना बिना वाट कमिशनर रहते हुए भी हम बहुत का आवाज का जो फोटो नहीं हो पा रहा था नगर परिस्द से हम क्यमरामेन को बलाके कम से कम आठ से दस घर का हम फोटो करवाए हैं जो पिछले डियर साल का मेरा कार है जब से हम इस अभियान में लगे हैं तो हम यह काम को जितना हमसे हो सकता है बिना वाट कमिशनर रहते भी वह किये हैं चाचछट पुजा के घाट पे जैसी भी से साफसफाई का का काम हो हम पहले पार के लिए हैं डिकर आपके वाट की आठ मिल रहा है अँच्छा खासा मदं मिल रहा हुए और आश्र बाद वाद को सर्स canyon किस पेकार मिलना है और आपके वाड में कुई राशन विक्रीता हैं भी के नहीं फिलाल तो हमारे वाड में अभी अपना कंट्रोल नहीं है बातकर करेंगे परदान मंतरिय आवास के छेटर में आपकी क्या भूमिका होगी सर अगर आप जीत के आते हैं मेरी भूमिका होगी सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास के साथ है अगर मान लीजी हमको जितना भी मेरे वाड में आएगा आवंटन कि मुझे पचास लोगों को देना है तो मैं पहले यह सुरिष्चित करूँगा कि इसमें कोई भी जाती विशेष का ज़्यादा धियान ना रहे हर जात को समान रुप से मिले और उसमें भी मेरी प्रात्मिक्ता रहेगी कि सबसे गरीब रेखा बीपील के अनुसार कर्मा वहां पर उवस्तित हुआ था और उसमें हम उसका सहयोग किये थे खुद हम लोग बेलचास से प्लास्टिक के बोरा मिट्टी भरे हैं और उसका हर कोपी को हम हर गुरूप में फारवर्ट किये लिंक दिये फेस्बूक पर पोस्ट किये बाच्पान अगर अध्यक्ष से भी बात किये जिला अध्यक्ष को भी हम वाट्सेप किये प्रशनल में तो बोला अभी कुछ दिन पहले वहां पे कुछ प्लास्टिक कब हो रहा और मिट्टी भर भर के डाला जा रहा है और कुछ दिन जैसे बात हुआ है कुछ करमचारी है आन चलके उनसे वह बोले कि र गरीब से गरीब के घर तक बीना जाती का भेदवा किये हुए सारे योजनाओं का लाब पहुंचना चाहिए जब गरीब का घर खुस रहेगा और उसका दिल में दया रहेगा वाट का विकास तभी हमको असिरवाद मिलेगा हम उनके लिए ही है जो हमारे लिए जो गरीब से एड कर रहे हैं निस्वार्थ वोट किसी को दे मेरा जो धर्म है एक राजनितिक रूप किसे कि भोटर लिष्ट में नाम एड करना सबसे पहला तो हम उसका काम किये हैं आज जो भी कंडिडेट आये हैं वो तो ना तो पहले से प्रियासरत थे ना कुछ उसको भी मतलब जो भी हो सयोग उसको भी कुछ लोगों का सयोग है लेकिन हम इस काम के लिए प्रियासरत थे और निरंतर समाज में एक डेड़ साल से हर एक सक्स से ये बात बताते चले जा रहे थे कि मैं इस बार चुनाव लड़ूंगा बजापते छट पुजा मैंने बैनर भी लगा दिया थ हैं इसमें किसी भी तरह का दिकत नहीं है जिस गरीब जनतक का सहयोग है सर आपके साथ उनके वीडियों